Hello students, आज आए वीडियो में देखेंगे trigonometry 10th board का जो chapter 3 है trigonometric ratio of complementary angles इसका equation देखेंगे वीडियो में जिसमें कि आपको किसी भी triangle में ठीक है? किसी भी triangle में आपको बोला जाएगा if a, b, c are the angles of the triangle a, b, c then show that shine b plus c by 2 is equal to cos a by 2 question नहीं रहेगा आपका किसी भी triangle a, b, c में ठीक है? आपको ये proof करना है कि sin b plus c by 2 is equal to cos a by 2 ठीक है? ये आपको proof करना है कैसे करेंगे proof आप? सबसे पहले हम लोग जानते हैं we know that हम लोग जानते हैं किसी भी triangle में तीनों angle का sum जो होता है आपका angle a plus angle b plus angle c is equal to 180 degree चलिए जब ये 180 degree होता है हम लोग प्रूब करना है sin b plus c is equal to possibility तो b plus c को आप रहने दीजिए चलिक है? आप b plus c को रहने दीजिए b plus c जो आपके अस्वान पर रहेगा ठीक है? आप लिख सकते हैं implies that angle b plus angle c is equal to 180 degree minus a ठीक है? angle a अब क्या होगा? अब तोरा समझे? अब दोनों तरफ जो है lh6 जिसमे b plus c by 2 तो से डिवाइड दे दीजिए इसमें भी 2 से डिवाइड दे दीजिए ठीक है? अब लिख रहा है बाफ I hope समझ रहे हैं आप लोग चलिए अब क्या करेंगे? ये b plus c by 2 रहे गया इधर इधर क्या हो जाएगा? बताइए 290 80 आप इसको लिख सकते हैं 90 डिग्री माइनस ay2 चुकि हम लोगो प्रूब करना है sin b plus c by 2 is equal to cos ay2 अब आप क्या करेंगे? imply jack दोनों तरफ sin लगाईए b plus c by 2 is equal to क्या हो जाएगा? sin 90 90 डिग्री माइनस ay2 यह डिग्री है तो अब आप क्या लिख सकते हैं? इधर दो आपका हो गया sin b plus c by 2 is equal to आप लिख सकते हैं sin 90 माइनस तीटा यानि को cos a by 2 ठीक है? अब नीचे लिख देंगे hence sin b plus c by 2 is equal to cos a by 2 ठीक है? यह आपका हो गया proof इस तरीके से आप इस question को बनाएंगे ठीक है? और जहां पर आप formula लिखें हैं वहाँ कोसिस करें कि आप bracket में right side जैसे यहाँ आप यहाँ आप इसके जेगा पर 10 90 माइनस तीटा is equal to यहाँ लिखे cos पर यहाँ आप right side bracket में जो है आप यहाँ पर since करके आप लिखेंगे sin 90 minus minus theta is equal to cos theta यह आप bracket बन करेंगे आप इस तरीके से ट्राकेट बन करें ठीक है यह लिखना चाहिए लिखना है आपको तो इस तरीके से आप देख सकते हैं अगले वीडियो में हम लग टिक्रोमेट्रिकल आइडेंटीजी चैप्टर जो है ठीक है आपका 10th का जो आइडेंटीटी है टिक्रोमेट्रिक आइडेंटीटीज उस चैप्टर की हम बात करेंगे उस चैप्टर की हम बात करेंगे ठीक है तो इस वीडियो में इतना है इस वीडियो प्लिस लाइक से और सब्सक्राइब मैं चैनल और जो फर्स चैप्टर सेकेंड चैप्टर जो भी उसका थेरी है थर्ड चैप्टर का जो भी तेरी है वह में पढ़ा तुका हूं आप उसको देखिए इस चैनल पर और वीडियो को जरूर से जरूर लाइक से रहें और सब्सक्राइब करें ठीक है ताकि और इस्टोंच को भी बेनफिट हो थैंक्स पर वाचिंग